Hello friends, so today we will discuss about chapter second of class 8th which is microorganisms friend and foe. ठीक है, तो हम इसमें क्या पढ़ने वाले हैं, जो चैप्टर सेकंड है, चैप्टर सेकंड में हम पढ़ने वाले हैं MicroorganismsFriends के बारे में। तो अगर आप ध्यान दें तो इसके अंदर MicroorganismsFriends के आगे दो वर्ड लिखा हुआ है, एक तो लिखा है फ्रेंड और दूसरा लिखा है फोए। ठीक है, अगर मैं हिंदी में बताऊं तो आप इसे क्या कहेंगे, MicroorganismsFriends को तो सूक्ष्म जीव कहा जाता है, जबकि फ्रेंड्स एंड फोए, फ्रेंड्स तो सबको ही पता है मित्र, एंड फोए मतलब होता है शत्रु, ठीक है, एनिमी। तो हम इसमें ये दो वर्ड यूज़ क्यों कर रहे हैं MicroorganismsFriends के लिए, MicroorganismsFriends है या तो फोए है, क्योंकि आपने नॉर्मली सुना होगा, ज़्यादातर ये बातें सुनी होंगी आपने कि अगर आपकी बॉडी के अंदर अच्छे बैक्टीरिया हैं तो वो आपके हेल्थ को क्या करेंगे, प्रमोट करेंगे, आपको हेल्दी रखेंगे, हेल्दी रखने के लिए ज़रूरी है। लेकिन आपने कई ऐसी ख़तरनाक बीमारियों के बारे में भी सुना होगा, कई ऐसी डिज़ीज़ के बारे में भी सुना होगा कि इस बैक्टीरिया की वजह से ये डिज़ीज़ हो गई। ठीक है, तो नाम दोनों में बैक्टीरिया का ही आ रहा है, लेकिन फंक्शन क्या है दोनों जगह पे इस बैक्टीरिया का अलग-अलग है, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म का अलग-अलग है। सिर्फ बैक्टीरिया से ही नहीं होता, अभी हम आगे पढ़ेंगे इसके बारे में। हम यही यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं इस चैप्टर में कि किस तरीके से microorganisms as a friend हमारे लिए यूज़फुल है और एज अ फोए हमारे लिए हार्मफुल है। ठीक है, तो देखिए स्टार्टिंग इससे होती है कि MicroorganismsFriends होते क्या हैं। अगर हम एक चीज़ नोटिस करें तो हम देखेंगे कि हमारे आसपास, अगर हम लिविंग थिंग्स की बात करें तो लिविंग थिंग्स में हमारे आसपास हम नॉर्मली किसे देख पाते हैं, या तो हम प्लांट्स को देख पाते हैं या तो एनिमल्स को देख पाते हैं। अब एनिमल्स में इंसेक्ट और बाकी जितने भी हैं और ऑर्गेनिजम्स वो सारे आते हैं, ठीक है, उन्हें हम देख पाते हैं। लेकिन अगर हम इनकी बात ना करें, इन्हें छोड़ दें, तो इन्हें छोड़कर भी हमारे एनवायरनमेंट में, हमारे आसपास ऐसे और बहुत सारे MicroorganismsFriends होते हैं जो हमें दिखाई नहीं देते। माइक्रो का मतलब होता है काफ़ी छोटे, ठीक है, तो MicroorganismsFriends जो हमें नॉर्मली नेक्ड आई से नहीं दिखते हैं, लेकिन वो हमारे आसपास प्रेजेंट होते हैं। उन्हें कैसे देखा जा सकता है, उन्हें एक इंस्ट्रूमेंट होता है माइक्रोस्कोप, ठीक है, उसकी हेल्प से देखा जा सकता है सिर्फ। तो MicroorganismsFriends वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि नॉर्मली हमारे नेक्ड आई से नहीं देखे जा सकते हैं, ठीक है, लेकिन हमारे आसपास प्रेजेंट होते हैं। इन्हें सिर्फ माइक माइक्रोस्कोप से ही क्या किया जा सकता है, ऑब्जर्व किया जा सकता है। ठीक है, तो यहाँ तक हमने बात कर ली कि MicroorganismsFriends होते क्या हैं। ठीक, इसके बाद हम ये देखेंगे कि MicroorganismsFriends को की अगर हम बात करें तो MicroorganismsFriends सिर्फ एक ही टाइप का नहीं है कि MicroorganismsFriends, अब हमने अलग-अलग बीमारियां देखी या अलग-अलग बैक्टीरिया हैं या फिर ऐसे होते हैं ना बैक्टीरियाज जो कि क्या करते हैं हमारी बॉडी को हेल्थी रखने हेल्दी रखने के लिए प्रमोट कर रहे हैं, लेकिन हमें कैसे पता कि वो किस कैटेगरी का बैक्टीरिया है, क्या है, या फिर अगर हमें डिजीज़ हो रही है तो किस तरीके से हो रही है। तो इसलिए MicroorganismsFriends को नॉर्मली किसमें क्लासीफाई किया गया है, फोर मेजर ग्रुप्स में इसे क्लासीफाई किया गया है, ठीक है। मेजर ग्रुप्स जो है दैट इज़ बैक्टीरिया, यहाँ पे आपको दिख रहा है ना ये, ये, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, देखिए ये, ठीक है, क्या है इसमें, बैक्टीरिया, फंगी, प्रोटोजोआ, एल्गी, ठीक है। ये तो मेजर ग्रुप्स हैं, मेजर मतलब जो मेनली जिन जो ज़्यादा वर्क करते हैं, जो ज़्यादा आसपास दिखते हैं, ठीक है, जो ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। इसके अलावा अभी हम पढ़ेंगे इन सब के बारे में एक एक करके, बैक्टीरिया, फंगी, प्रोटोजोआ, एल्गी, इन सब के बारे में, ठीक है। तो ये सारे MicroorganismsFriends हैं जो हमारे आसपास होते तो हैं लेकिन हमें दिखते नहीं हैं। अब एक और इसके अंदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म आता है, वो है वायरस, ठीक है। आपने आजकल बहुत ज़्यादा ये बात सुनी होगी कोरोना वायरस, वायरस, वायरस के बारे में, तो ये तो काफ़ी फैमिलियर वर्ड हो गया ना, आपने हर, हर एक छोटी बात पे भी सुना होगा। तो जो कोविड नाइन्टीन है वो किसकी वजह से फैलता है, एक तरीके के वायरस की वजह से फैलता है। तो वायरस क्या है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। आपको हमेशा ये इंस्ट्रक्शन दिया जाता है कि मास्क पहन के रखें, हाथों को धोते रहें। क्यों दिया जाता है? क्योंकि आपको वायरस दिख नहीं रहा है कि वो कब आपके ऊपर अटैक करेगा, ठीक है, किस किस तरीके से, किस वे से आपके बॉडी के अंदर एंटर करेगा। तो वायरस माइक्रो ऑर्गेनिज्म में ही आता है। लेकिन ये बाकी के ऑर्गेनिज्म से जो हमने ऊपर फोर मेजर ग्रुप्स पढ़े, इससे डिफरेंट होता है। अब कैसे, देखिए बाकी के जो फोर मेजर ग्रुप्स है उससे थोड़ा सा डिफरेंट कैसे होता है। अगर हम वायरस की बात करें, इन सब की बात करें, तो ये नॉर्मल क्या है, अलग-अलग टेम्परेचर पे ये इनका रोल अलग होता है। मतलब ये कब ज़्यादा प्रमोट करेंगे, कब ज़्यादा डिवाइड करेंगे, कब ज़्यादा इफेक्टिव होंगे, ये टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन और वहाँ के नेचर पे। लेकिन वायरस जो है, वायरस क्या होता है, वायरस एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, जो कि जिस टाइम पे ये आपकी बॉडी से बाहर रहता है उस टाइम पे नॉन लिविंग रहता है, ठीक है, मतलब ये डेड रहता है, मरा हुआ रहता है जब ये एयर में रहेगा तो। लेकिन जैसे ही ये आपकी बॉडी के अंदर एंटर करता है, बॉडी, बॉडी के अंदर एंटर करते ही ये किस फॉर्म में आ जाता है, लिविंग फॉर्म में आ जाता है। मतलब आपको एज आ होस्ट यूज़ करता है अपनी बॉडी के मैकेनिज्म को चलाने के लिए। और इसकी वजह से बहुत सारी डिजीज़ होती है, जैसे कॉमन, कॉमन कोल्ड हो गया, इन्फ्लुएंजा हो गया, कॉमन मोस्ट जो कॉमन कफ ये सब होते हैं, या फिर वायरल डिजीज़ होती है जितने भी आपने चिकन पॉक्स सुना है, ठीक है, ये सारे के सारी चीज़ें किससे होती हैं, वायरस की वजह से ही होती है। या फिर आप बैक्टीरिया की बात करें अगर, ठीक, तो बैक्टीरिया की वजह से जैसे कि मान लीजिए टाइफाइड हो गया, ट्यूबरक्लोसिस हो गया, ये सारे कैसे बैक्टीरियल डिजीज़ हैं। तो अलग अलग इन्हें कैटेगराइज किया गया है। देखिए इस फिगर में बताया गया है ये बैक्टीरिया है, ठीक है, ये बैक्टीरिया का डायग्राम है। अगर माइक्रो, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि इन MicroorganismsFriends को माइक्रोस्कोप की हेल्प से देखा जा सकता है। तो अगर हम एक चीज़ देखें, माइक्रोस्कोप की हेल्प से देखने पर ये कुछ ऐसे दिखते हैं। अगर हम बैक्टीरिया की बात करें, अगर एल्गी की बात की जाए तो एल्गी MicroorganismsFriends से देखने पर कुछ इस टाइप के दिखते हैं, ठीक है। देखिए प्रोटोजोआ ऐसे होते हैं। अब एल्गी का कोई एग्जांपल ये रहा, दो एग्जांपल स्पाइरोगायरा एंड क्लेमेडोमोनास, जबकि प्रोटोजोआ का अमीबा एंड पैरामीशियम, ये यूनिसेलुलर होते हैं। फंगी का ये रहा ब्रेड मोल्ड, आपने नॉर्मली देखा होगा ना ब्रेड के ऊपर जो फंगी लग जाती है, bread mould, Penicillium and Aspergillus, ठीक। तो ये किसके एग्जाम्पल हैं? फंगी के। ये रहा वायरस, दिखने में ही थोड़ा अलग है ना सबसे, इसका फंक्शन भी इसीलिए अलग होता है बिल्कुल, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पे देखेंगे कि where do microorganisms live, कि ये MicroorganismsFriends रहते कहाँ हैं। तो ये नॉर्मली कई सिंगल सेल होते हैं, कई मल्टी सेल होते हैं, जैसे कि इसमें बताया गया है सिंगल सेल, जैसे कि बैक्टीरिया हो गया, एल्गी हो गया, प्रोटोजोआ हो गया, ठीक है। ये सारे के सारे कैसे होते हैं? सिंगल सेलुलर होते हैं, सिंगल सेल से बने होते हैं, जबकि मल्टी सेलुलर में कई और एल्गीज और फंगीज आते हैं, ठीक है, जो रेयरली हमारे एनवायरनमेंट में प्रेजेंट होते हैं और हमारे बॉडी पे अटैक भी करते हैं। तो ये तो हो गया MicroorganismsFriends कहाँ रहते हैं, ये फ्रीली एग्जिस्ट करते हैं किसी भी एनवायरनमेंट में। नेक्स्ट, हमारे आसपास के अगर हम इनकी बात करें तो फ्रेंडली MicroorganismsFriends कौन से होते हैं? कुछ ऐसे MicroorganismsFriends अपने आपने देखा होगा ना कि आ, मिट्टी में क्या किया जाता है, फर्टिलाइज़र्स डाले जाते हैं। तो फर्टिलाइज़र्स क्या होते हैं? जो दवाइयों के छिड़काव किया जाता है उसमें छोटे छोटे MicroorganismsFriends होते हैं जो सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज़ करते हैं या फिर जो नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं, ठीक है। एग्रीकल्चर में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इनका। तो ये कैसे हो गए? फ्रेंडली हो गए हमारे लिए। वहीं अगर हम दही की बात करें, जो कर्ड होता है, दही किसकी वजह से जमता है? ये एक तरीके के बैक्टीरिया की वजह से जमता है, जिसको बोलते हैं लैक्टोबैसिलस, ठीक है। लैक्टोबैसिलस की वजह से ही जो मिल्क है वो कर्ड में कन्वर्ट होता है। तो इस तरीके से ये इडली बनती है, ये या भटूरा बनता है, इन सब में क्या डाला जाता है, या रावा, इन सब में इस तरीके के इंग्रेडिएंट डाले जाते हैं जिससे कि बैक्टीरिया क्या करे, डिवाइड करे। बैक्टीरिया एंड ईस्ट का यूज़ किया जाता है, ठीक है।
इस प्रोसेस को बोलते हैं फर्मेंटेशन। आप देखेंगे ना, ये रहा, ये देखिए आपने क्या किया, इस तरीके से मैदा लिया और इसके अंदर बेकिंग सोडा या ईस्ट डालकर थोड़े टाइम के लिए छोड़ दिया। आप देखेंगे कुछ टाइम बाद कुछ ऐसा दिखेगा आपको, ये सेकंड वाला डायग्राम जैसा, ठीक है। तो ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि इसके अंदर क्या हो गया, फर्स्ट वाले के कंपेरेटिवली इसके अंदर बैक्टीरियाज जो थे वो रैपिडली डिवाइड कर गए, ठीक है। और डिवाइड करके क्या किया इन्होंने, इसे पफिंग कर दिया, मतलब पफिंग के लिए यूज़ किया जाता है और इस प्रोसेस को बोलते हैं फर्मेंटेशन, मतलब एक से ज़्यादा डिवाइड हो जाना। इसका कमर्शियल पर्पज़ के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जैसे हमने भी देखी सॉइल की फर्टिलिटी के लिए, इसके लिए, या फिर केक बनाने के लिए, या कई मेडिसिन्स के लिए, अल्कोहल बनाने के लिए मेनली कई मेडिसिन्स जैसे उन सब में कफ सिरप हो गया, इन सब में अल्कोहल डलता है ना, तो इसमें यूज़ किया जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आता है कि medicinal use of microorganisms. अभी तक हम ये देख रहे हैं कि जो MicroorganismS हैं वो किस तरीके से हमारे लिए फ्रेंडली है, तो इनका हम फ्रेंडली नेचर ही देख रहे हैं, ठीक है। जो फोई वाला है वो हम बाद में पढ़ेंगे। तो अभी हम यहाँ पे देख लेते हैं कि जो मेडिकल पर्पज़ के लिए यूज़ है वो कैसे किया जाता है। वो किया जाता है एंटीबायोटिक्स बना के। अब मान लीजिए कोई बैक्टीरिया है, उसने आपकी बॉडी पर अटैक किया, जिसकी वजह से कोई डिजीज़ कॉज हो रही है, आपको कोई डिजीज़ हो रही है, तो उस बैक्टीरिया का नेचर देख के उसके अगेंस्ट जो बैक्टीरिया होगा, ठीक है, जो हमारे बॉडी के लिए यूज़फुल होगा, वो क्या करेगा, एंटीबायोटिक बनाएगा, ठीक है। तो इस तरीके के बैक्टीरिया हमारे लिए काफ़ी यूज़फुल होते हैं, जैसे कि ये हो गया स्ट्रेप्टोमाइसिन हो गया, या फिर टेट्रासाइक्लिन हो गया, या फिर एरिथ्रोमाइसिन हो गया। इस तरीके से कुछ एंटीबायोटिक्स हमारे बॉडी के लिए काफ़ी यूज़फुल हैं और ये इम्पॉर्टेंट भी है यहाँ से, ठीक है। अगर हम बात करें तो सबसे पहला जो एंटीबायोटिक बनाया गया था वो अभी ऊपर हमने देखा ना फंगी के अंदर पेनिसिलम, तो पेनिसिलम नोटेटम से बनाया गया था। तो ये हो गया कि किस तरीके से मेडिकल पर्पज़ के लिए इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो एंटीबायोटिक ये जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना, ये MicroorganismS ये बॉडी के अंदर जब एंटर करते हैं तो इनके पास कुछ एंटीबॉडीज़ होती हैं, ठीक है। देखिए, when a disease carrying microbe enter our body, the body produce antibodies. जैसे मान लीजिए ये कोई पैथोजन है जो कि डिजीज़ कॉज कर रहा है ये, ठीक है, फर्स्ट वाला। तो जो दूसरा ऑर्गेनिज्म होगा, जो सेकंड वाला होगा, सेकंड वाला हमारे बॉडी के अंदर पहले से ही प्रेजेंट है, जो अच्छा बैक्टीरिया है, जो हमारे लिए फ्रेंडली है, वो क्या करेगा, इसके अगेंस्ट, इस वाले के अगेंस्ट क्या करेगा, एंटीबायोटिक बनाएगा, मतलब एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करेगा, जिससे कि एज अ एंटीबायोटिक हमारे बॉडी के अंदर ये वर्क करेगा, ठीक है।
इसके अंदर कुछ साइंटिस्ट के नाम भी आए हुए हैं और कुछ ऐसे वैक्सीन के बारे में बताया गया है। वैक्सीन क्या होता है, जैसे आपने नॉर्मली टीका सुना होगा ना, किसी भी डिजीज़ के लिए जो उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बनाए उसे वैक्सीन बोलते हैं। जैसे ट्यूबरक्लोसिस हो गया, स्मॉल पॉक्स हो गया, हेपेटाइटिस हो गया। कुछ वैक्सीन हमें बचपन में ही लगा दी जाती है ताकि चाइल्डहुड में, ताकि क्या करे वो ऑल ओवर जो हमारा आ, हमारी एज होती है पूरे टाइम हमें क्या करे प्रोटेक्ट करता रहे, क्योंकि इसके जो एंटीबॉडीज़ होते हैं उन्हें हमारे बॉडी के अंदर डेवलप होने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए इसे बचपन में ही लगा दिया जाता है। जैसे पोलियो का टीका लगता है ना, या स्मॉल पॉक्स का, इस तरीके से। आपने न्यूज़पेपर में ज़्यादातर या फिर अभी इसमें न्यूज़ में देखा होगा ना वैक्सीन, कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन, तो वैक्सीन का नॉर्मली मतलब यही होता है कि डिजीज़ से प्रोटेक्ट करने के लिए जो भी मेडिसिन होती है, ठीक है। अब हमने यहाँ पे देखा था कि किस तरीके से ये फ्रेंडली हैं तो सॉइल की फर्टिलिटी को बढ़ाते हैं। और इसके अलावा क्या होता है कि कुछ ऐसे बैक्टीरियाज भी होते हैं जो कि क्या करते हैं, जो हमारा एनवायरनमेंट होता है उसको क्लीन करने का काम करते हैं, ठीक है। क्योंकि किस तरीके से क्लीन करते हैं, ये डीकम्पोजर्स होते हैं। ये जितना भी वेस्ट होता है प्लांट का या बाकी का, उसको किस में कन्वर्ट कर देते हैं, उसको मैन्योर में कन्वर्ट कर देते हैं, जिससे कि जो एनवायरनमेंट है हमारा वो क्लीन रहता है पूरा, ठीक है। तो यहाँ तक हमने देखा कि किस तरीके से हमारे लिए फ्रेंडली है। इसके बाद ये जो ये पूरा पोर्शन है किसके लिए है, इसके ये सारा ये पढ़ेंगे हम अभी नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे हम इसे। ये सारा इसके हार्मफुल इफेक्ट के लिए है कि किस तरीके से, यहाँ से पढ़ेंगे हम कि किस तरीके से ये जो बैक्टीरिया है ये हार्मफुल इफेक्ट कॉज करता है, या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारे बॉडी में हार्मफुल इफेक्ट कॉज करता है, ठीक है। तो यहाँ तक हमने फ्रेंडली नेचर देख लिया। ओके, इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे का पढ़ेंगे।